Hello class, how are you? कैसे हैं आप? फर्स्ट class लाजवाब। तो दोस्तों आज हम शुरू करने जा रहे हैं अपना next important topic, residential status and scope of income. Examination point of view से भी ये टॉपिक हमारा काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये दोनों अलग-अलग टॉपिक रहेंगे, residential status and scope of income. Obviously हम आज की class में अपना residential status का जो कंटेंट है उसको स्टार्ट करने वाले हैं और उसके बाद स्कोप ऑफ इनकम पर जाएंगे। ओके, तो फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले हम ये चीज समझते हैं कि residential status होता क्या है और इसको हम क्यों पढ़ने वाले हैं। और income tax के सिलेबस में, income tax के कंटेंट में अभी काफी मेजर टॉपिक्स, हमारा salary, house property, profit and gain from business and profession, ये सब हमने स्टार्ट नहीं करा है और उससे पहले हमें इस टॉपिक को करने की जरूरत है। उसके पीछे रीजन क्या है उसको हम शुरू करते हैं। So first of all, first of all, what is a residential status? हमें सबसे पहले ये जानना है कि residential status होता क्या है। तो अगर हम इसको एक छोटे से एग्जाम्पल के थ्रू देखें, ध्यान देंगे, मान लीजिए, मान लीजिए कोई मिस्टर एक्स है, कोई मिस्टर एक्स है और मिस्टर एक्स, मिस्टर एक्स के दो बिजनेस चलते हैं, एक इंडिया में, एक इंडिया में और एक यूएस में। ओके, इंडिया वाले बिजनेस से, इंडिया वाले बिजनेस से उन्होंने 15 लाख की इनकम जनरेट करी और यूएस वाले बिजनेस से उन्होंने फॉर सपोज हम एज्यूम कर रहे हैं कि 25 लाख की इनकम जनरेट करी। ओके, दो अलग-अलग बिजनेस और दो अलग-अलग इनकम सोर्स उनके नजर आ रहे हैं। अब ऑब्वियसली अगर हम देखें कि मिस्टर एक्स ने टोटल कितनी इनकम जनरेट करी है, सो that is 40 lakh. ये अमाउंट हमारे सामने क्या है, 40 लाख है। अब क्वेश्चन ये आता है कि इंडिया में हम ऑब्वियसली टैक्स बढ़ रहे हैं from the India's point of view. Mister X उनकी इनकम 40 लाख, ओके, इन्होंने इंडिया वाले बिजनेस से यूएस वाले इनकम से 15 और 25 जनरेट करा। अब क्वेश्चन हमारे सामने ये आता है कि मिस्टर एक्स जब इंडिया में टैक्स पे करेंगे, उनको टैक्स पे करना होगा, तो वो किस अमाउंट पर पे करेंगे? वो ओवरऑल अमाउंट 40 लाख पर पे करेंगे या 15 लाख पर पे करेंगे या 25 लाख पर ही पे करेंगे या दोनों में से किसी पे नहीं करेंगे। अलग-अलग सिनेरियो, अलग-अलग सिचुएशंस जो हैं वो हमारे सामने अराइज हो सकती हैं। ओके, इन शॉर्ट अगर अभी इसको हम बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड वे में समझें तो मैं सिर्फ इतना आपको बताऊंगा कि क्योंकि मिस्टर एक्स ने ये 15 लाख की इनकम इंडिया से अराइज करी है, इंडियन इनकम है, तो ये तो इंडिया में टैक्स लगा देंगे, इसको तो हम इंडिया में टैक्सेबल कर देंगे। बट the thing is कि ये जो 25 लाख का अमाउंट है भले ही ये यूएस की इनकम है, भले ही ये यूएस की इनकम है, लेकिन ये, लेकिन ये टैक्सेबल, लेकिन ये टैक्सेबल हो सकती है इंडिया में, हो सकती है इंडिया में, जो डिपेंड करेगा ऑन what, R S, यानी कि residential status of mister X, residential status of mister X. अगर मिस्टर एक्स, अगर मिस्टर एक्स इंडिया के residential status की कंडीशन को प्रूफ कर जाते हैं, प्रूफ कर जाते हैं, तो उनको इंडिया में टैक्स पे करना पड़ेगा। लेकिन अगर वो इंडिया की residential status की कंडीशन से बच जाते हैं तो उनको इस 25 लाख पर इंडिया में टैक्स पे नहीं करना पड़ेगा। तो अगर मैं इस एग्जाम्पल को कंक्लूड करूं, अगर मैं इस एग्जाम्पल को कंक्लूड करूं तो residential status एक ऐसा कंसेप्ट है जो जरूरी है एक पर्टिकुलर पर्सन, एक पर्टिकुलर असेसी के लिए पता लगाने के लिए कि उसकी जो इनकम है वो इंडिया में टैक्सेबल होगी या नहीं होगी। तो जैसा वर्ड हमें कह रहा है residential, residential, रेजिडेंट, रेजिडेंट मतलब यहां पर रहने वाले, वो यहां पर रहते हैं या नहीं रहते हैं, मिस्टर एक्स इंडिया में रहते हैं या नहीं रहते हैं, ये status हमें पता लगाना पड़ेगा और उसी के बिहाफ पर हम ये चीज बता पाएंगे कि मिस्टर एक्स की कितनी इनकम, कौन-कौन सी इनकम इंडिया में टैक्सेबल होगी या नहीं होगी। Got it? तो यहां पर अगर हम देखें, हमें जो ये टॉपिक अपना डिस्कस करना है that is what residential status. आइए उसकी शुरुआत करते हैं। तो जो कंटेंट है हमारा स्टार्टिंग में क्या कह रहा है, whether a particular income, whether a particular income shall be taxed और नॉट. ये वर्ड हमारे सामने आया, शैल बी टैक्स्ड और नॉट, या तो टैक्स लगेगा या नहीं लगेगा, depends on the residential status and type of income. Type of income हमारा स्कोप ऑफ इनकम में आएगा, वो हम बाद में पढ़ेंगे, लेकिन अभी फिलहाल हमें फोकस करना है यहां पर residential status पर। Okay, residential status explain connection of a person, of the person with the country and types of income explain the connection of income with the country. Okay, यहां पर residential status बेसिकली हमें यह बताएगा कि जो पर्टिकुलर पर्सन है जिसके लिए हम टैक्स की कैलकुलेशन कर रहे हैं वो इंडिया में रह रहा है या नहीं रह रहा है या कितने दिन के लिए रह रहा है, ये चीज हमें पता लगानी पड़ेगी। एंड यस, जो टाइप्स ऑफ इनकम है उनका क्या कनेक्शन है वो हम स्कोप ऑफ इनकम में देखेंगे। ओके, तो जैसा कि लिखा हुआ है कि residential status हमारा सेक्शन 6 में आता है। हमने इंट्रोडक्शन वाले टॉपिक में देखा था कि हमारे टोटल income tax में 298 सेक्शंस हैं और अभी तो ये शुरुआत ही है, तो स्टार्टिंग का कंटेंट है that is what section 6। Okay, जबकि स्कोप ऑफ इनकम जो है वो सेक्शन 5 के अंदर आता है।
वो सेक्शन 5 के अंदर आता है, बट ऑब्वियसली हम 6 पहले पढ़ रहे हैं क्योंकि ये ज्यादा जरूरी है। स्कोप ऑफ इनकम उसके बाद वो आसानी से समझ आएगा। Okay, now let's move ahead. अब हमें पढ़ना क्या क्या है, what are the categories, what are the categories of residential status. इसको समझने से पहले मैं आपको एक चीज पहले और बता दूं कि हमने residential, सॉरी, हमने पर्सन की डेफिनेशन में, हमने पर्सन की डेफिनेशन में क्या था, क्या था सेक्शन हमने लास्ट class में देखा था सर, पर्सन पी थोड़ा लेट आया था, लेट आया था, सेक्शन 2 है तो डेफिनेशन तो होगी होगी, तो 31 सेक्शन 2 सबसेक्शन 31 में हमने पर्सन की डेफिनेशन पढ़ी थी और पर्सन में हमारे पास एक लंबी चौड़ी लिस्ट थी। हमारे पास इंडिविजुअल, एचयूएफ, फर्म, आपका कंपनी और सात अलग-अलग तरह के पर्सन थे। ओके, तो हमें इस पर्टिकुलर टॉपिक में उन सभी के बारे में बात करनी है कि कंपनी का status, residential status हम कैसे निकालेंगे, ठीक है, इंडिविजुअल का status हम कैसे निकालेंगे, residential, okay, not, not, uh, Facebook status, okay, so we are talking about the residential status, okay. तो वन by वन चलेंगे। आज इंडी-, आज की class में होप सो हम इंडिविजुअल का कंटेंट पूरा का पूरा वाइंड अप करेंगे। जो residential status था इंडिविजुअल का काफी इजी था अगर हम बात करें, लेकिन लास्ट एक अमेंडमेंट किया आने की वजह से कुछ दो तीन टर्म्स हमारी और ऐड हो गई हैं, बट don't worry, काफी आसानी से वो हमारा कवर होगा। Got it? खैर आगे बढ़ते हैं। अब अगर हम देखें कि टैक्स पेयर के जो सिचुएशन है, आपके residential status की कैटेगरीज हैं, वो कितने पार्ट्स में डिवाइड है। So residential status as per section 6 अगर हम देखें तो residential status को हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। एक तो, एक तो from the India point of view कि भाई पर्सन, वो जो पर्सन है वो इंडिया का, वो इंडिया का रेजिडेंट है, वो इंडिया का रेजिडेंट है, मतलब इंडिया में रहता है, इंडिया में अपना समय बिताता है। कितना समय बिताता है, कितना टाइम रहता है, वो अभी चर्चा का विषय रहेगा थोड़ा आगे। सो दो सिचुएशन आ सकती हैं कि कोई भी पर्सन इंडिया का रेजिडेंट हो सकता है या हो सकता है आपका नॉन रेजिडेंट, नॉन रेजिडेंट। तो ऑब्वियसली ये वर्ड आपने अक्सर सुने होंगे, रेजिडेंट और नॉन रेजिडेंट। नॉन रेजिडेंट तो आपने डेफिनेटली बहुत बार सुना होगा। तो रेजिडेंट, residential status को दो पार्ट में जब हम डिवाइड कर रहे हैं तो बिल्कुल सिंपल, एक है रेजिडेंट जो इंडिया में रहता है और एक जो इंडिया में नहीं रहता उसको हम बोलते हैं नॉन रेजिडेंट, उसको हम बोलते हैं नॉन रेजिडेंट। ओके, now आगे बढ़ते हैं।
रेजिडेंट ये इंडिया में रहता है, ये हमारा अपना है, ये हमारी कंट्री का है। नॉन रेजिडेंट ये पराया है, ये हमारी कंट्री में नहीं रहता। ओके, अब रेजिडेंट के फर्दर दो पार्ट्स हैं। रेजिडेंट के फर्दर दो पार्ट हैं। रेजिडेंट कौन? जो हमारी कंट्री का, हमारा अपना है, हमारी कंट्री में रहता है, हमें इस, हमें बार बार इसको देखते हैं, दिखता है यहीं पे घूमते हुए इंडिया में, बिल्कुल। लेकिन कितनी बार दिखता है? ये यहीं पर ही रहता है या बाहर आता जाता रहता है या कुछ ही टाइम के लिए इंडिया में रहता है? ओके, दोनों केस हो सकते हैं ना। एक तो वो केस कि भाई ये तो अपना ही है, कहीं जाता ही नहीं, ठीक है जी, दिख जाता है हमें आसपास ही रेगुलरली। और एक है कि भाई कभी-कभी दिखता है, थोड़ा कम दिखता है। ओके, सो इसीलिए रेजिडेंट की सिचुएशन को, रेजिडेंट की कैटेगरी को भी दो पार्ट में डिवाइड करा गया है। एक है, एक है आर ओ आर, आर मतलब रेजिडेंट एंड ओ आर मतलब yes ordinary, it is ordinary resident, ordinary resident कि भाई ये तो यहीं दिख जाता है, ये तो अपने ही देश का नागरिक है, आपको यहीं पे जब देखोगे यहीं मिलेगा। ओके, और दूसरा है आर रेजिडेंट एन ओ आर, यानी कि non, non ordinary, non ordinary resident, non ordinary resident के भाई ये अक्सर हमें कम देखने को मिलता है, रेगुलरली हम इसको यहां पर नहीं देख पाते। Okay, that's it, clear. और उसके बाद नॉन रेजिडेंट का फर्दर कोई पार्ट नहीं होता, इसको शॉर्ट में हम एनआर लिखा करेंगे, that is what non resident. Okay, तो हमने, हमने लोगों को, असेसी को, पर्सन को उनके इंडिया में रहने या ना रहने के बिहाफ पर, इंडिया, वो इंडिया में रहते हैं नहीं रहते हैं, कितना समय बिताते हैं कितना समय नहीं बिताते हैं, इस चीज को, इस चीज को देखा जाए तो तीन पार्ट में डिवाइड करा है। पहले ये दो और फिर इसके आगे चल के तीन पार्ट बन गए। So we have total three categories, we have total three categories. तीन तरह से residential status बताया जा सकता है। ये भाई साहब यहां से घूमते हुए जा रहे हैं, इनको पूछा गया कि भाई आप कौन हो, वो कह सकते हैं कि मैं ओआर हूं। मैं कौन हूं? मैं ओआर हूं, मैं ऑर्डिनरी रेजिडेंट हूं, मैं इंडिया में ही अक्सर आपको दिख जाऊंगा, मैं इधर उधर जाता घूमता आपको नहीं मिलूंगा, ठीक है, ओके। उसके बाद यहां पर ये जो है, या वो कह सकते हैं कि मैं एनओआर हूं, मैं नॉन ऑर्डिनरी रेजिडेंट हूं, मैं आपको इंडिया में दिखूंगा लेकिन कभी-कभी बाहर जाता आता जाता रहता हूं, तो ठीक है मैं रहता हूं इंडिया में लेकिन मैं ज्यादा समय यहां पर नहीं बिताता। और एक कौन है? यस एग्जैक्टली, आपका third point is NR, and that is what non resident. भाई ये तो पराए लोग हैं, कभी कभार घूमने फिरने यहां पर आ जाते हैं, वरना बाहर ही रहते हैं। जो एनआरआई बोलते हैं ना normally, NRI that is non residential Indians, तो वो यही है, ठीक है, वो यही है जो बहुत कम इंडिया में देखने को मिलते हैं। ओके जी, क्लियर।
अब बात करते हैं कि ये हमें निकालना कैसे, ये हमें फाइंड कैसे करना। अभी हमने बात तो करी वर्बली कि इंडिया में रहते हैं नहीं रहते हैं, बट ये हम निकालेंगे कैसे, हम इसको फाइंड आउट कैसे करेंगे। ओके, आइए उस पर चर्चा शुरू करते हैं। पहले ये काफी आसान था, पहले जब हम इस टॉपिक को करा करते थे कि भाई status क्या निकालना है, तो हम डायरेक्टली कैलकुलेशन में इन तीनों को चेक करते थे, हम इस झंझट में नहीं पड़ते थे पता लगाने के लिए, और स्पेशली के रेजिडेंट है नॉन रेजिडेंट है, हम डायरेक्टली ये निकाल लेते थे, 1 2 3 पर पहुंच जाते थे। बट अभी के जो स्टेप रहेंगे, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया अभी रिसेंटली हमारी अमेंडमेंट आई है residential status को लेकर, और उसमें एक दो डेफिनेशन एड ऑन करी गई है, तो उसकी वजह से एक स्टेप हमारा बढ़ जाएगा। हमारा पहला फोकस रहेगा इसको निकालने के लिए, ठीक है। हमारा जो पहला फोकस रहेगा वो हम ये कैलकुलेट करने में निकालेंगे कि पहले ये पता लगाओ कि रेजिडेंट है या नॉन रेजिडेंट है, पहला स्टेप। और फिर दूसरे स्टेप में हम इस वाली कैटेगरी पर आएंगे कि चलो पता लगाते हैं कि वो ऑर्डिनरी रेजिडेंट है या नॉन ऑर्डिनरी रेजिडेंट है। Got it? और जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमें इंडिविजुअल, हमें एचयूएफ, हमें पार्टनरशिप फर्म, कंपनी, इन सब के <clears throat> residential status जो हैं उनको फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले, सबसे पहले जो हमारी डिस्कशन शुरू होगी that is about the determination, that is about the determination of residential status of an individual. ठीक है, इंडिविजुअल, क्योंकि सबसे पहला है ये सेक्शन 1 में हम, अ, सबसेक्शन, अ, 1 में, सेक्शन 6 सबसेक्शन 1 में इसकी जो चर्चा है हम शुरू करेंगे। सबसे पहला हमारा इंडिविजुअल ही है। ओके, चलिए समझते हैं क्या कंसेप्ट है, क्या लॉजिक इसके पीछे हमें लग रहा है कि एक फोटो नजर आ रही है यहाँ पे। I don't own this photo, ये मेरी फोटो नहीं है भाई, मैं ना मैंने खींची है, नेट से डाउनलोड करी है आप लोगों को बस समझाने के लिए। तो कहीं यूएस का स्कूल लग रहा है, बाइडेन जी दिख रहे हैं, ओके, चर्चा का विषय रहा होगा उस टाइम पे। खैर ओके, हमें टॉपिक क्या पढ़ना है ध्यान देंगे। देखो दोस्तों, जब एक स्कूल में class लगती है, हम स्कूल में कॉलेजेस में गए हैं, जब class लगती है तो ऑब्वियसली टीचर जब class में एंटर करता है उसका सबसे पहला काम क्या होता है, सबसे पहला काम क्या होता है कि वो बच्चों की अटेंडेंस लेता है, उनकी प्रेजेंट एब्सेंट जो है वो मार्क करता है, राइट। सबसे पहला काम ये होता है। और उसके बाद फिर जो प्रोसेस है आगे उनका पढ़ाने वढ़ाने का चलते हैं। अब जैसा कि इस class की हम बात कर रहे हैं, अब यहां पे अभी टीचर नहीं है, ओके, मान लीजिए टीचर जो है वो आपका एंटर हुआ। अब अगर आप यहां पर देख रहे हो तो ये एक चेयर है, आपको नजर आ रही है ऑब्वियसली, ओके, एक चेयर ये यहां पर है और एक ये यहां पर भी है, एक इधर भी, ये वाली भी थोड़ी सी खाली लग रही है, ओके। सो कहने का मतलब there is not 100% attendance in the class. अगर मैं इस सिचुएशन को देखूं तो मुझे 100% अटेंडेंस जो है वो नजर नहीं आ रही है। एक तो यहां पर ये बच्चा एब्सेंट है, ये आया नहीं है आज, एक यहां पर ये नहीं आया है, एक यहां पर ये नहीं आया है, एक यहां पर ये नहीं आया है, ओके। ये कुछ बच्चे हमें देखने को नहीं मिले, राइट। अब जब, अब जब टीचर class में एंटर करा, उसने class में एंटर किया, तो जो आपका अध्यापक है वो क्या करता है, वो सबसे पहले आज की class, आज टुडे की बात कर रहा हूं मैं, ओह सॉरी टुडे की बात करता हूं मैं, आज की class में जब आपके अध्यापक class में आए और उन्होंने देखा ये सिचुएशन है, so they will mark two things. वो दो चीजें जो हैं वो मार्क करते हैं। एक होता है कि कौन-कौन आज class में आया, कौन-कौन प्रेजेंट है और कौन-कौन एब्सेंट है। Okay, for the today, got it. यही होता है ना, सबसे पहले टीचर ने क्या करा, भाई बच्चे देखे, अटेंडेंस ली, देखा कौन है, छोटी class ऐसी देख लिया, और जो आपके टीचर हैं ये नोट डाउन कर लेते हैं कि भाई कुछ बच्चे प्रेजेंट हैं और कुछ बच्चे एब्सेंट हैं। क्लियर, समझ आ गया? अब जो एब्सेंट हैं, अब जो एब्सेंट हैं उन पर तो टीचर ने कलम फेर दी कि भाई ये तो आए नहीं आज, ये बुरे बच्चे से हो गए, ठीक है, ये बुरे बच्चे से हो गए, ठीक है, क्लियर। अब ये जो प्रेजेंट है, ये जो प्रेजेंट बच्चे हैं, ये रेगुलरली आते हैं, ये रेगुलरली आते हैं या रेगुलरली नहीं आते हैं। भाई एक प्रेजेंट तो वो है ना जो डेली आ रहा है, थर्टी डेज मतलब twenty days in a month मान लो स्कूल चल रहा है तो ट्वेंटी के twenty days, eighteen days, nineteen days आ रहे हैं, बहुत कम छुट्टियां करते हैं। लेकिन कुछ हैं जो पांच दिन आ रहे हैं, छह दिन आ रहे हैं, दस दिन आ रहे हैं, बहुत कम देखने को मिलते हैं। So these present, these present students can be classified into two parts, into two parts. एक वो हैं जो रेगुलर हैं और एक वो हैं जो इर्रेगुलर हैं, राइट। एक वो है जो रेगुलर हैं और एक वो है जो इर्रेगुलर हैं। अब ये बच्चे, ये बच्चे रेगुलर हैं या इर्रेगुलर हैं, ये टीचर कैसे पता लगाएगा? ये टीचर कैसे पता लगाएगा? जब वो, जब वो आज से पहले की जो पास्ट अटेंडेंस है वो चेक करेगा। समझे नहीं समझे? समझे कि नहीं समझे? भाई अगर हम बात करें, आज टीचर एंटर हुआ, उसने देखा बच्चे कुछ एब्सेंट है कुछ प्रेजेंट है, तो एब्सेंट वालों पे कलम फेर दी गई, ठीक है, इनको साइड करो, प्रेजेंट वालों की बात करते हैं पहले। ओके, अब प्रेजेंट वालों की अगर बात करो तो जो आपका टीचर है वो क्या देख रहे हैं? वो देख रहे हैं कि यार ये बच्चे रेगुलर आते हैं नहीं आते हैं, ये हमें पता लगाना है। और ये पता कैसे चलेगा? उनकी पास्ट अटेंडेंस को देखकर, उनकी पास्ट अटेंडेंस को देखकर। ओके, यही ऐसे ही हो सकता है। एग्जैक्टली यही तरीका, एग्जैक्टली यही प्रोसेस जब हम एक इंडिविजुअल का residential status निकालते हैं, एक residential status निकालते हैं, डेफिनेटली बिल्कुल यही प्रोसेस फॉलो करा जाता है। बस फर्क इत-, इतना है कि यहां पर टुडे का मतलब करंट ईयर हो जाएगा, टुडे का मतलब करंट ईयर हो जाएगा। क्लियर? पूरा साल हमारा प्रीवियस ईयर जिसको हम कहते हैं, इसकी डेफिनेशन हमने इंट्रोडक्शन में करी। पास्ट की अगर हम बात करते हैं तो ये पास्ट ईयर हो जाएंगे, ये पिछले कुछ दिन नहीं देखे जाएंगे, पास्ट ईयर की टोटल जो अटेंडेंस है इनकी वो चेक करी जाएगी, उसको देखा जाएगा। Okay, so it's all about residential status of an individual, it's all about present and absent. Present and absent in a particular current year, in a particular previous year. Okay, तो अगर एब्सेंट हो तो भाई चले जाओ, उसको हम क्या बोल देंगे? अगर आप एब्सेंट हो, अगर आप एब्सेंट हो तो हम आपको क्या बोल देंगे? हम आपको यस एग्जैक्टली बोल देंगे कि आप नॉन रेजिडेंट हो, निकलो यहां से, निकलो यहां से तो मतलब नहीं बोलेंगे obviously, but your status is confirmed as non resident. लेकिन अगर आप प्रेजेंट हो, आप दिखे हो class में, इस class मतलब हमारा इंडिया, दिखे हो, ओके, तो दिखे हो तो ऑब्वियसली अब रेगुलरली आते हो क्या? रेगुलरली हाँ जी, देखो जरा चेक करो, तो कैसे पता लगाएंगे? पास्ट ईयर का रिकॉर्ड चेक करके। अगर पास्ट ईयर में आप यहीं पर ही हो, इंडिया में ही हो, तो आपको ऑर्डिनरी रेजिडेंट बोल दिया जाएगा। ओके, और ऑब्वियसली अगर आप यहां अक्सर नहीं दिखाई देते हो तो आपको नॉन रेजिडेंट बोला जाएगा, नॉन ऑर्डिनरी रेजिडेंट माफ कीजिएगा बोला जाएगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये I hope concept आपको क्लियर हुआ होगा। आगे बढ़ते हैं। सो that is that, ये हमने एग्जांपल लिया किस तरीके से status हमें फाइंड करना है। नाउ यहां पर कुछ कंडीशंस की बात हो रही है, वो कंडीशंस जो हमें बताएंगी, वो कंडीशंस जो हमें बताएंगी कि residential status कैसे कैलकुलेट होगा, कैसे डिटरमाइन होगा। लेकिन मैं एक झलक ना आपको क्वेश्चंस की भी दिखा देता हूं, जो क्वेश्चन हम आगे चल के करेंगे। ओके, देखो क्वेश्चन ऐसे होते हैं, इस तरह से क्वेश्चन होगा residential status का। ओके, जैसे मैंने बोला ना हमें पता लगाना है कि इंडिया में है या नहीं है, कितने दिन इंडिया में रहा, तो डेज हमें मालूम होने चाहिए। सो, ऐसे क्वेश्चन आएगा, मिस्टर ए है कोई, ये उनका प्रीवियस ईयर हो गया, और हर पर्टिकुलर ईयर की पास्ट, पिछली अटेंडेंस, ये करंट अटेंडेंस, ये पिछली अटेंडेंस हमें दी जाएंगी, नंबर ऑफ डेज दिए होंगे। ठीक है, ऐसे ही एक और क्वेश्चन ये हो गया। एक क्वेश्चन ये ऐसा भी आ, आ सकता है कि आपका कोई सिटीजन है, मिस्टर वाई है, वो इंडिया में इस डेट पर आए, इस डेट पर गए, तो नंबर ऑफ डेज हमें निकालने भी पड़ सकते हैं। So that is how a question of residential status looks. ठीक है, चलिए वापस आते हैं जो कंटेंट हमें करना है। ओके जी, कहां गया? ओहो, चलिए इधर आते हैं। कंडीशन पर थे हम, कंडीशन कहां है हमारी, आ जाइए।
That's it. Okay, now तो सबसे पहले जैसा कि मैंने बोला कि हमें डिस्कस करना है किसके बारे में, discussion for resident as a status. जैसा कि अभी थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया था, अभी थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया था कि हम, कि हम जैसा कि पॉइंट है हमारे कि आपका जो Residential Status है आर एस, वो किसमें डिवाइड है, रेजिडेंट में और नॉन रेजिडेंट में, राइट। और रेजिडेंट के भी फर्दर दो पार्ट हैं, एक है हमारा ओ आर और एक है हमारा एन ओ आर, राइट। तो मैंने बताया था कि पहले हम इस वाले सेक्शन पर फोकस करेंगे। So right now we are just focusing on resident only, अभी हम सिर्फ रेजिडेंट की बात कर रहे हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। दोस्तों दो कंडीशन हमें पढ़नी है रेजिडेंट के लिए, एक है वन ए और एक है वन बी, ठीक है, वन ए और वन बी, और इनको ना हम बेसिक कंडीशंस कहते हैं। इनको हम क्या कहते हैं, बेसिक कंडीशन कहते हैं। बेसिक क्यों? क्योंकि बस हमें ये इतना ही बताती है कि हम रेजिडेंट हैं या नॉन रेजिडेंट हैं। एडिशनल कंडीशंस पढ़ेंगे, वो हमें बताएँगे कि ओ आर है या एन ओ आर है, but right now we are focusing on the basic conditions for resident और नॉन रेजिडेंट ओनली। तो अभी डिस्कशन सिर्फ इतनी है। ओके, ये कैसे पता लगाया जाएगा, ये कैसे पता लगाया जाएगा, ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए। देखो ये जो ईयर है 21-22, ये है हमारा असेसमेंट ईयर, ये है हमारा असेसमेंट ईयर, और इसकी तरफ हम नहीं देखने वाले हैं। We are not discussing about the assessment year, उसके डेज की कैलकुलेशन नहीं है। क्यों? जैसा कि इंट्रोडक्शन में हमने पढ़ा कि प्रीवियस ईयर को देखते हुए मेन कैलकुलेशंस की जाती हैं। ओके, तो ये जो ईयर है 2021 is our PY, is our previous year, it is our present class, present class, आज की class. और ये क्या होंगे पिछले कुछ पास्ट रिकॉर्ड्स, ये क्या होंगे पास्ट रिकॉर्ड्स। ओके, आइए ध्यान देंगे। मान लीजिए, मान लीजिए कोई एक पर्टिकुलर असेसी जिसके लिए हम कैलकुलेशन कर रहे हैं, मिस्टर एक्स की बात कर लेते हैं, मिस्टर एक्स का एग्जांपल लिया था ना इंडिया और यूएस वाला, उनकी बात कर लेते हैं। अब हमें बताना है कि मिस्टर एक्स इंडिया के रेजिडेंट है या नॉन रेजिडेंट है। ओके, अगर मिस्टर एक्स 2021 में, 2021 में 182 डेज और मोर, 182 डेज और मोर, 182 डेज ऑलमोस्ट हाफ होता है 365 डेज का, मतलब आधा साल हो गया। अगर प्रीवियस ईयर 2021 में, 2021 में मिस्टर एक्स इंडिया में 182 डेज या उससे ज्यादा रहे होंगे, रहे होंगे, तो वो इंडिया का रेजिडेंट स्टेटस प्रूफ कर जाएंगे, मतलब वो इंडिया के रेजिडेंट कहे जाएंगे। सीधी सी बात है, अगर कोई व्यक्ति, अगर कोई इंडिविजुअल इंडिया में अपने पूरे साल का आधा समय बिताता है, आधा समय बिताता है, तो वो इंडिया का रेजिडेंट बन जाएगा, वो इंडिया का रेजिडेंट बन जाएगा। इसलिए आधा साल 182 डेज बोला गया है। Got it? इसमें दो चीजें याद रखनी है कि 182 डेज रेगुलर नहीं होना चाहिए। मिस्टर एक्स इंडिया में अप्र-, मतलब अप्रैल में आए और जुलाई में चले गए, ठीक है, चलता है, रेगुलर है तो ठीक है, अगर नहीं भी है तो भी चलेगा। अप्रैल में आए, मई में चले गए फ्लाइट पकड़ के, जून में आए फिर अगस्त में चले गए, अक्टूबर में आए फिर फरवरी में चले गए, कोई दिक्कत नहीं, कंटिन्यूएशन की कोई जरूरत नहीं है। अगर टुकड़ों में भी है तो हम सबको जोड़ेंगे और सीधा अगर वो 182 या उससे ज्यादा इंडिया में रहे तो वो क्रॉस कर जाएंगे, वो इंडिया के क्या बन जाएंगे, इंडिया के रेजिडेंट बन जाएंगे। ओके, now अब इसमें सोचने वाली बात है, सोचने वाली बात यहां पर यह है कि एक चीज तो हमें बिल्कुल क्लियर है, एक चीज तो हमें बिल्कुल क्लियर है कि इंडिया का जो व्यक्ति रेजिडेंट होगा, इंडिया का जो व्यक्ति रेजिडेंट होगा उस पर ज्यादा टैक्स लगेगा और जो नॉन रेजिडेंट है उस पर कम लगेगा। इतना तो देखो हमें समझ है भाई, नॉन रेजिडेंट जो है उसका क्या मतलब, कोई बाहर रह रहा है उसका इंडिया से क्या मतलब है ना, वो इंडिया में टैक्स थोड़ी ना देगा। लेकिन रेजिडेंट होगा तो डेफिनेटली उसे टैक्स ज्यादा देना पड़ेगा। क्लियर? अब, अब लोगों को टैक्स थोड़ी ना पे करना है, लोगों को तो टैक्स से बचना है, लोगों को तो टैक्स से बचना है। तो मिस्टर एक्स के यार आधा साल बहुत ज्यादा समय होता है, ठीक है, जो हाफ डे है आपका, हाफ ईयर है, वो बहुत ज्यादा होता है, ठीक है, आप आसानी से इंडिया में रह के अपना बिजनेस कंट्रोल कर सकते हो। तो मिस्टर एक्स इंडिया में आए, बिजनेस मेंटेन करे, देखा रहे यहाँ पे जो भी है, एंड यस 179 डेज 180 डेज इंडिया में बिताकर इंडिया से बाहर चले गए, ठीक है। तो 182 उन्होंने होने नहीं दिया, तो सीधी सी बात क्या निकल कर आई, वो इंडिया के नॉन रेजिडेंट बन जाएंगे और टैक्स से बच जाएंगे। लेकिन गवर्नमेंट ये टेक्निक जानती है, उन्हें मालूम है कि लोग ऐसा करेंगे, लोग ऐसा कर सकते हैं, और इसीलिए गवर्नमेंट ने वन बी भी बना रखी है, वन बी बना रखी है। वो कहते हैं ठीक है कोई बात नहीं, अगर कोई इंडिविजुअल यहां नहीं फंसा, अगर कोई इंडिविजुअल यहां नहीं फंसा, उसको वन बी में फंसाओ, उसको वन बी में फंसाओ। वो क्या कहती है कि अगर प्रीवियस ईयर में, प्रीवियस ईयर में वो सिर्फ 60 डेज इंडिया में रह जाए, 60 डेज और मोर, तो 60 डेज इधर लाइक आपकी जो लाइन है वो है, प्लस इसके अलावा एंड, एंड अगर वो, अगर वो 365 डेज, 365 डेज और मोर, 4 इयर्स, पास्ट 4 इयर्स इंडिया में बिताता है तो उसको हम वन बी प्रूफ करा देंगे। इन दोनों में से कोई एक कंडीशन प्रूफ हो जाए, गवर्नमेंट कह रही है इन दो में से किसी एक कंडीशन में फंसा लो, बात खत्म। जहां फंस जाएंगे वहां बात बन जाएगी, वो क्या बन जाएंगे, रेजिडेंट बन जाएंगे। पहली वाली है 182 डेज, बहुत ज्यादा टाइम होता है, ठीक है कोई बात नहीं, गवर्नमेंट कहती है ठीक है कोई नहीं, वन भी लगाओ इनके ऊपर, वन भी देखो क्या ये पिछले साल 60 डेज इंडिया में थे, एंड, एंड वर्ड है याद रखिएगा, एंड, और उसके पिछले 4 साल, ये 4 साल ठीक है, 15 16 मैंने लिखा हुआ पर उसका कोई रोल नहीं है, ठीक है, उसके पिछले 4 साल अगर ये 365 डेज टोटल मिला के, टुकड़ों में भी कोई बात नहीं, इंडिया में रह जाते हैं तो ये वन बी प्रूफ कर जाएंगे और ये बन जाएंगे इंडिया के रेजिडेंट, ये बन जाएंगे इंडिया के रेजिडेंट। तो देखो बिल्कुल सिंपल, बिल्कुल सिंपल हम यहां पे समझते हैं, हमें यहां पर इंडिविजुअल को रेजिडेंट बनाना है, गवर्नमेंट कर रही है, क्यों? जितने ज्यादा रेजिडेंट बनेंगे उतने ज्यादा हमारा टैक्स कलेक्शन होगा। तो पहले इन्होंने दी 182, 182 6 महीने बहुत ज्यादा समय होता है। अब मेरे जैसे लोग, आप जैसे लोग, हमारे आसपास के लोग जो इंडिया में रहते ही हैं वो तो ठीक है, वो तो प्रूफ कर ही जाएंगे और कमाते हैं तो टैक्स भी देना पड़ेगा, ओके। लेकिन वो लोग जो बाहर आते जाते रहते हैं, बिजनेस बाहर भी है, इंडिया में भी जगह जगह है, काफी फैलाया हुआ बिजनेस है, है ना। अब उनका तो इंडिया से आना जाना बाहर लगा रहता है, तो वो तो इंडिया में आसानी से अपने बिजनेस को कंट्रोल कर सकते हैं 6 महीने में, है ना। तो इसीलिए, इसीलिए गवर्नमेंट ने वन बी बनाई कि यहां नहीं फंस रहा अगर कोई तो यहां फंसाओ ना उसको। वो क्या है, सिर्फ 60 डेज प्लस पिछले 4 साल में 365 डेज, ऑलमोस्ट 1/4 हो गया, 4 साल का 365 एक साल होता है। तो अगर वो यहां पर प्रूफ हो जाता है तो भी वो इंडिया का रेजिडेंट बन जाएगा। Got it clear? So the यहां पे कंटेंट बिल्कुल क्लियर है कि अगर कोई भी पर्सन, कोई भी इंडिविजुअल, not person, person नहीं बोलेंगे, पर्सन के अंदर तो बाकी सब आ गए, इंडिविजुअल अगर वन ए और वन बी, ठीक है, ये प्रूफ कर जाता है, ये प्रूफ कर जाता है कि हाँ मतलब सेटिस्फाई कर गया, वन ए या वन बी प्रूफ कर जाता है, तो उसको हम क्या बोल देंगे, रेजिडेंट। उसको हम क्या बोल देंगे, रेजिडेंट। और इन दोनों में से कुछ भी प्रूफ नहीं कर पा रहा, प्रूफ कर ही नहीं पा रहा है, मतलब सेटिस्फाई नहीं कर पा रहा है, बहुत ही कम दिन इंडिया में बिताता है, 10 दिन 15 दिन 20 दिन घूमने आए इंडिया में, बस बात खत्म, तो वो क्रॉस हो गया, उसको इमीडिएटली बोल दिया जाएगा नॉन रेजिडेंट, नॉन रेजिडेंट।
ठीक है जी भाई, जैसे लास्ट ईयर, लास्ट ईयर उससे पहले साल डोनाल्ड ट्रंप, ठीक है भाई, इंडिया घूमने आए, तो इंडिया घूमने आए अपना कितना 20 दिन 25 दिन के लिए हर साल मान लो आते हैं घूमने, तो उनको थोड़ी ना फिर हम बोलेंगे रेजिडेंट है टैक्स दो अपनी इनकम पे, यहाँ पे नहीं, वो नॉन रेजिडेंट है। कोई क्रिकेटर भाई, ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर जैसे एरॉन फिंच, ठीक है, आपका जो रूट इंग्लैंड के आपके क्रिकेटर, वो इंडिया में आए, ठीक है, खेलने के लिए आते हैं, कभी-कभी आईपीएल शाईपीएल खेल जाते हैं, ठीक है, अपना 40-50 दिन यहाँ पे रुके, ठीक है, यहाँ पे चले गए वापस। So they are not resident to India, वो इंडिया के रेजिडेंट नहीं है, वो क्या है, वो नॉन रेजिडेंट है, क्योंकि वो प्रूफ ही नहीं कर पाएँगे। 182 डेज तो बहुत दूर की बात, यहाँ भी प्रूफ नहीं कर पाएँगे। Got it clear? So that is the condition. ये कौन सी है कंडीशन है, वन ए और वन बी। इनको हम क्या कहते हैं, इनको हम बेसिक कंडीशन कहते हैं, राइट। क्या कहते हैं, बेसिक कंडीशन कहते हैं, क्योंकि ये सिर्फ हमें इतना बताती हैं, ये सिर्फ हमें इतना बताती है कि पर्टिकुलर इंडिविजुअल रेजिडेंट है या नॉन रेजिडेंट है। ओके जी, बिल्कुल क्लियर यहाँ पे। आइए अब इसको लॉ की भाषा में जो कहता है जरा उसको थोड़ा हम पढ़ लेते हैं, थोड़ा जरा देखते हैं क्या कह रहा है। इसमें एक मसालेदार चीज अभी हमारे सामने आएगी आगे, लेकिन I hope अभी तक जो हमने लिखा, अभी तक जो हमने डिस्कस करा वो आपको क्लियर हुआ। चलिए डिस्कस करते हैं। तो क्या कह रही है, क्या कहते हैं, जो हमने अभी हमने डिस्कस करा उसी को पढ़ लेते हैं। The following categories of individual will be treated as क्या, यस एग्जैक्टली हमारा resident in India only if the period of their stay during the relevant previous year कितना है, 182 डेज और मोर, 182 डेज और मोर। और साथ ही वो ये कह रहे हैं in other words even if, अगर आप यहां से बच गए, इवन if इसलिए लगाया गया कि यहां पर अगर बच रहे तो आपको यहां फंसाएंगे। If such person were in India for 60 days or more in the relevant previous year, they will not be treated as resident. Okay, but due resident due to the reason they might stay in India was 365 days or more during the immediately preceding years. Okay, इसको यहां से हटा देते हैं, ये आपका यहां पर हट हो, इसको यहां से हटाइए। क्लियर भाई, समझ आ गया यहाँ पे कंटेंट हमारा। तो दोनों कंडीशन में इनको यहां पर फंसाने की बात करी गई है। अगर 185 डे, 182 डेज फंस जाए तो ठीक है, नहीं तो फिर अपना जो 60 डेज और 365 डेज वाला फंडा है वो लगाएंगे। यहां तक क्लियर है? यहां पर मैं आगे भी नहीं बढ़ाऊं, यहां पर मैं आगे भी नहीं बढ़ाऊं। अब यहां पर, यहां पर दोस्तों ये दो अलग से स्पेशल केस, ठीक है, आपके डाले गए हैं। यहां तक क्लियर है, यहां तक कोई भी क्वेरी नहीं होना चाहिए। यहां पर अभी, अभी तक अपने आप को शांत करो, समझो कि यहां तक अब हमें सब आता है, यहां पर क्लियर आता है।
अब इसमें एक छोटा सा मैं ट्विस्ट आपको बता रहा हूं जो अभी हमारा आया है ना, ये वाला तो पहले से ही था, एक पॉइंट और है, बट ट्विस्ट अभी मतलब अभी हमें यहां पे पढ़ना है। वो ट्विस्ट क्या है, वो ट्विस्ट क्या है, वो ट्विस्ट क्या है? देखो, हमने, हमने यहां पर 182 डेज वाली, 182 डेज वाली 1A कंडीशन बनाई, 1A कंडीशन बनाई और 60 डेज, 60 प्लस 365 इस तरह से लिख रहा हूं मैं, वाली 1B बनाई। ये दो कंडीशन बनाई हमने, राइट। और इसमें देखा जाए तो पहले मेन कंडीशन ये थी और ये तो बस कौन सी वाली थी, फंसाने वाली थी। ये कौन सी थी, फंसाने वाली थी। क्लियर कि भाई यहाँ पे बच जाए तो सब बच जाएंगे यार, ठीक है, आप में भी घूमने चले जाएंगे, चलो पक-, कमाने लगाएंगे भाई यहाँ कमाया और छह महीने अपना नेपाल चले गए और पता नहीं किसी आसपास की कंट्री चले गए, अपना बच जाएंगे टैक्स से, ओके। इसीलिए फिर ये वाली बनाई ताकि फंसाया जा सके, गॉट it. लेकिन, लेकिन, लेकिन कुछ सिचुएशन ऐसी हैं, कुछ सिचुएशन ऐसी हैं, कुछ सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं जिसमें, जिसमें ये वाली कंडीशन नहीं देखी जाएगी, ये वाली कंडीशन नहीं देखी जाएगी, सिर्फ वन ए देखी जाएगी। वन ए प्रूफ हो रही है तो ठीक है, नहीं तो खत्म, वन बी नहीं देखना है। वन ए किसी ने देखा कि जी 180 दिन निकल कर आए, ठीक है, मना, कलम फेर दो, ये नॉन रेजिडेंट है, बात खत्म, क्लियर। इसको जबरदस्ती हम जो, अ, इस में नहीं फंसाएंगे। तो वो सबके लिए नहीं है, वो सबके लिए नहीं है, वो सिर्फ आपके कुछ केसेस हैं, वो सिर्फ कुछ केसेस हैं। वो कुछ केसेस कौन से हैं? वो तीन केसेस हैं, वो तीन केसेस हैं। पहला याद रखेंगे, Indian, Indian citizen and ship, Indian citizen and ship, ये याद रखिएगा। ओके, जो मैं बोल रहा हूं उस पर ज्यादा ध्यान देना, लैंग्वेज तो नोट्स आप कहीं से पढ़ लोगे, बट लॉजिक समझिए। इंडियन सिटीजन एंड शिप याद रखना, मतलब Indian citizen and Indian ship. अगर कोई इंडियन सिटीजन, अगर कोई इंडियन सिटीजन इंडियन शिप पर एज अ क्रू मेंबर काम करता है, एज अ क्रू मेंबर काम करता है, तो उसको वन बी से रिलैक्सेशन दे रखा है कि भाई आप चिंता मत करो, आप चिंता मत करो, आपके केस में हम आपको वन बी में नहीं फंसाएंगे। अगर आप 182 डेज इंडिया में हो तो ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप अपना काम करिए, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। अगर आप 182 डेज हो तो हम आपको रेजिडेंट बोलेंगे, अगर उससे कम हो तो आप नॉन रेजिडेंट बन जाओगे, स्ट्रेट फॉरवर्ड, आपको इसमें फंसाया नहीं जाएगा।
इसका रीजन ये है, इसका रीजन ये है, बेसिकली अगर देखा जाए दोस्तों, इंडियन सिटीजन इंडियन शिप। अब जैसे इसमें एक एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, जैसे मर्चेंट नेवी के हमारे जो लोग होते हैं, ठीक है, हमारे जो नेवी वाले हमारे ऑफिसर्स होते हैं, हमारे देश के जवान होते हैं। अब ऑब्वियसली वो एक बहुत लंबा समय अपना इंडियन शिप्स पर, इंडियन कार्गोस पर बिताते हैं। उनका भाई काम ऑब्वियसली यही है उनका। अब वो अगर आपको ने सुना, अगर आपकी फैमिली में कोई हो जो इंडियन नेवी में हो या मर्चेंट नेवी में हो, उनकी छुट्टियाँ बहुत लंबी होती हैं। वो ढाई ढाई तीन तीन महीने की छुट्टियाँ जो हैं एक साथ जो है लेकर आते हैं। और उसका रीजन भी यही है, रीजन उसका ये है कि भाई इतना लंबा समय नहीं बिता सकता कोई समुद्र में, उनको स्किन प्रॉब्लम, काफी हेल्थ इश्यूज बहुत सारे हो जाते हैं, ठीक है, आपने ये उसके बारे में शायद सुना भी हो। तो उनकी छुट्टियाँ बहुत लंबी होती हैं, ढाई ढाई तीन तीन महीने, चार चार महीने तक की छुट्टियाँ लेकर वो एक साथ आते हैं। क्लियर? अब ये फिर गलत है कि वहाँ पर वो एक जॉब कर रहे थे, परफॉर्म कर रहे थे अलग अलग सर्कमस्टांसेस में, लेकिन अगर वो ऐसे छुट्टी लेकर इंडिया में आ रहे हैं तो आप उनको फंसा रहे हो, सीधी सी बात है, एक रेजिडेंट और नॉन रेजिडेंट के चक्कर में। तो उनके लिए ये आपका छोड़ दिया गया है, इंडियन सिटीजन है, इंडियन शिप है, उसको माफ कर दीजिए, ठीक है, क्लियर। उसके बाद जो अगला केस है सेम, अगर कोई, अगर कोई इंडियन, अगर कोई इंडियन सिटीजन, अगर कोई इंडियन सिटीजन एम्प्लॉयमेंट के लिए, एम्प्लॉयमेंट के लिए इंडिया से बाहर जाता है, अगर कोई इंडियन सिटीजन एम्प्लॉयमेंट पर्पस से इंडिया के बाहर जाता है और फिर ऑब्वियसली वापस इंडिया आ रहा है अपनी फैमिली से मिलने, अपने कुछ काम वाम देखने, तो उसके लिए भी वन बी की माफी दी गई है, वन बी की माफी दी गई है कि भाई ठीक है, आपके केस में भी, आपके केस में भी हम वन बी नहीं देखेंगे। इसका रीजन दो हो सकते हैं, एक है आपका इमोशनल रीजन और एक है इकोनॉमिक रीजन। पहले इमोशनल रीजन बता देता हूं। यार वो एम्प्लॉयमेंट के लिए बाहर गया है, आप उसको इंडिया में जॉब नहीं दे पाए, वो बाहर जॉब करने गया है, अब वो वापस आता है दो ढाई महीने की छुट्टी लेकर अपने फैमिली के साथ समय बिताने के लिए, आप उसको वन बी में फंसा रहे हो, तो ये गलत है, ठीक है। एक तो ये रीजन है। दूसरा इकोनॉमिक रीजन क्या है, वो ये है कि यहाँ से अगर लोग इंडिया से बाहर अगर जॉब करने जा रहे हैं तो वहाँ से कमाकर वो फॉरेन करेंसी लाते हैं, वो फॉरेन रिजर्व लाते हैं। इंडिया में फॉरेन करेंसी का, फॉरेन रिजर्व का इनफ्लो होता है, जो कि हमारे लिए एक अच्छी बात है। हमारा जो आपका फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है उसमें ग्रोथ होती है, तो वो they are helping our economy in in some circumstances, तो इसीलिए उन पर ये बर्डन ना डाला जाए, इसीलिए उनको वन बी से अवॉइड कर दिया जाता है। तो उस केस में हम नहीं देखते, ओके। तो जैसा कि यहाँ पे बोला गया है ये वाला केस के इस केस में यहाँ पे वन बी हम नहीं देखेंगे। Indian citizen who leaves India during the relevant previous year as the member of the crew of the Indian ship, okay. तो अगर यहाँ पर, अगर यहाँ पर आपका ये इंडियन सिटीजन है, इंडियन शिप पर एज अ क्रू मेंबर काम करता है, तो उस केस में वन बी मत देखना, वो sixty days plus three sixty five days नहीं देखने हैं। ओके, एंड साथ ही और for the purpose of employment outside India, तो इनको, इनको प्लीज, इनको प्लीज इससे माफ करिएगा। इतना देखो भाई, छह महीने इंडिया में बिता रहा है तो ठीक है, 182 डेज और मोर बिता रहा तो ठीक है, तो, तो आप रेजिडेंट बोलोगे, लेकिन कुछ टाइम के लिए आ रहा है तो उसको मत फंसाइए प्लीज, ये रिक्वेस्ट है। ओके जी, ये क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं। ओह माफ कीजिएगा, ओके आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा तीसरा केस, तीसरा केस अगर हम यहां पे देखें, जो तीसरा केस है वो क्या है? तीसरा केस है अगर कोई पीआईओ, पीआईओ विजिट के लिए आता है इंडिया, पीआईओ विजिट के लिए आता है इंडिया, तो उस केस में भी वन बी को हम नहीं देखेंगे, उसको इग्नोर कर दिया जाएगा। सर ये पीआईओ क्या है? पीआईओ दोस्तों है person, person of Indian origin, person of Indian origin. भाई यहां से हमारी कंट्री से बहुत सारे लोग यहां से आपके बाहर गए हैं, जॉब कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, अब वो एक तरह से वहीं के सिटीजन हो गए हैं, लेकिन कभी-कभार मिलने जुलने किसी काम की वजह से वो इंडिया आ जाते हैं, तो एक तरह से टूरिज्म कह लीजिए, अपनी इन्वेस्टमेंट्स वो इंडिया में करने आते हैं, तो उनको भी वन बी से दूर रखा गया है। अब यहां पर बस ये एक क्वेश्चन हो सकता है कि जो पीआईओ यानी कि पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन है कौन होते हैं। तो आइए मेरे साथ एक काम करिए, ऐसे उंगलियां मुट्ठियां बंद कर लीजिए और काउंट करिए, ठीक है। सेल्फ, कौन? Self, self, mummy papa, mummy papa, दादा दादी, नाना नानी, ठीक है। कितने लोग हो गए? सात लोग हो गए। सेल्फ, मम्मी पापा, दादा दादी, नाना नानी, सात लोग हो गए। अगर किसी इंडिविजुअल, अगर किसी इंडिविजुअल के ये सभी सात लोग, सभी नहीं मतलब कोई भी, सॉरी, कोई भी सात लोग इन सात में से, ठीक है, कोई भी एक लोग इन सात में से, वो एक तो वो खुद ही है और बाकी उसके जो, आ, क्या नाम है, <clears throat> जो छह हैं उसके एंसेस्ट्रल्स हैं। अगर इनमें से कोई भी इंडिया में, इंडिया में या अनडिवाइडेड इंडिया में बॉर्न हुआ था, बॉर्न हुआ था, ठीक है, तो उसको पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन बोला जाएगा, पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन बोला जाएगा, ठीक है। मिस्टर एंड अनडिवाइडेड इंडिया का मतलब क्या है? इंडिया, पाकिस्तान एंड बांग्लादेश, ये तीन खल, ठीक है, जो ऑब्वियसली, अ, पार्टीशन से पहले थे, इसमें नेपाल, भूटान वगैरह ये सब मत जोड़ देना खामखा कि सारा इंडिया था, नहीं।
तीन, कौन से? इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश। ओके, ये अगर इन सात में से कोई भी यहां पर पैदा हुआ है, ठीक है, तो उसको हम बोलेंगे आपका यस एग्जैक्टली कौन? Person of Indian origin. Got it, clear? जैसे इसका एग्जांपल अगर हम देखें, इसका एग्जांपल अगर हम देखें कि भाई, अ, मिस्टर, मान लीजिए कोई जॉन है, मिस्टर जॉन, ठीक है, वो बॉर्न हुए, वो बॉर्न हुए आपके यूके में, ठीक है, यूके बोले तो यूनाइटेड किंगडम, उत्तराखंड नहीं, ठीक है, यूनाइटेड किंगडम, ये बॉर्न हुए। इनके जो पापा थे, इनके जो पापा थे वो जर्मनी में पैदा हुए, वहीं पास में, यूके के पास में। ये बॉर्न हुए थे मिस्टर जॉन आपका 1985 में, इनके पापा बॉर्न हुए थे 1952 में, और मिस्टर जॉन के जो दादा थे, दादा ग्रैंडफादर, वो बॉर्न हुए थे लाहौर में, लगदी लाहौर दिया, ठीक है, लगदे लाहौर दिया, ठीक है, दादा है तो लगदी नहीं हो सकता, 1925 में, 1925 में। सो यस, जो मिस्टर जॉन है वो पी आई ओ बोले जाएंगे, पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन बोले जाएंगे, क्योंकि उनके दादा लाहौर में पैदा हुए 1925 में। 1925 में इट इज अनडिवाइडेड इंडिया, तो उनको यस एग्जैक्टली बोला जाएगा पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन। इसका एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे कि मिस्टर यादव, मिस्टर यादव, ठीक है जी, ये बॉर्न हुए, ये बॉर्न हुए, अ, कहां पे बॉर्न हुए? ये बाहर, यादव ये नहीं कि मतलब अपना ही हिंदुस्तानी अपने पूर्वांचल के हैं, नहीं, ये बाहर बसे हुए हैं। ये इनका जन्म एन वाई में हुआ, न्यूयॉर्क में हुआ, ठीक है। कब हुआ कि ये हुआ सर 1991 में, ओके जी, ठीक है, 1991 में। इनके जो फादर हैं, इनके जो पापा हैं, वो बॉर्न हुए थे, आ, क्या नाम है, आ, बोलो बोलो, कराची बोल देते हैं, कराची है ना, कराची पाकिस्तान में ही है भाई, कराची में। ये बॉर्न हुए 1964 में, ठीक है, 1964 में। और यादव जी के जो दादा थे, दादा, दादा ये पैदा हुए थे यूके में, उत्तराखंड, उत्तराखंड नहीं, यूनाइटेड किंगडम में, ठीक है, 1942 में। Okay, so mister Yadav, mister Yadav is not, is not person of Indian origin. ये पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन नहीं है। क्यों?
देखो दादा यूनाइटेड किंगडम के, ठीक है, ये खुद यूनाइटेड किंगडम का, न्यूयॉर्क का, ठीक है। जो पापा है वो कराची में हुए जरूर, लेकिन कब हुए? वो 1964 में हुए। 1964 में कराची यानी कि Pakistan is not undivided India, okay. अगर ये 1947 से पहले होता तो इनको पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन बोला जाएगा, तो इस चीज का भी हमें ध्यान रखना है, ओके, क्लियर। तो अगर ये इंडिया में बॉर्न हुआ होते या अनडिवाइडेड इंडिया तो पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन बोला जाएगा, अदरवाइज नहीं बोला जाएगा, ओके जी, क्लियर। सो हमारी यहां पर जो पिक्चर है वो काफी हद तक क्लियर, ठीक है, कि भाई हमने तो यहाँ पे केसेस पढ़े अपने कि भाई ये सिचुएशन है 182 डेज और आपका 360 प्लस 365 डेज। हम यहाँ पर इस सिचुएशन में, अ, तीन केसेस में, तीन केसेस में Indian citizenship, Indian citizen employment और पीओआई, इस केस में सिर्फ और सिर्फ ये 182 डेज देखेंगे और ऑब्वियसली यहां पर इनको नहीं फंसाया जाएगा, ओके। यहां तक पिक्चर बिल्कुल क्लियर है, यहां तक पिक्चर बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। आओ जरा आगे बढ़ें, आओ जरा आगे बढ़ें और उस सेक्शन को देखें जिसकी वजह से इसमें अभी कुछ ना कुछ जो परिवर्तन है वो हमें देखने को मिला है। और ये पॉइंट है हमारा थर्ड वाला, ये पॉइंट है हमारा यस थर्ड वाला। थर्ड वाला पॉइंट क्या कहता है, मैं पहले पढ़ रहा हूं, मैं पहले पढ़ रहा हूं क्या कह रहा है। The period of 60 days, the period of 60 days is submitted by, sorry, substituted by 182 days in case of an individual being Indian citizen. याद रखिएगा हम भारतीयों की बात कर रहे हैं, और, और a person of Indian origin, और a person of Indian origin who being outside India, बाहर रहता था, come on a visit to India in the previous year, रहता बाहर है लेकिन आया है इंडिया रहने घूमने के लिए, जो भी है, having total income other than income from foreign sources exceeding 15 lakh during the previous year. देखो इसको समझो ध्यान से, तसल्ली से। यहां पे एक ऐसे इंडियन सिटीजन, एक ऐसे इंडियन सिटीजन पर फोकस डाला जा रहा है, फोकस डाला जा रहा है। वो ये कह रहे हैं कि भाई ऐसा है, आप इंडियन सिटीजन थे, आप पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन थे, यही वाले थे, यही वाले थे, आप इंडिया में आए, आप इंडिया में घूमने आए, लेकिन, लेकिन आपकी जो टोटल इनकम है वो एक्सीड कर रही है 15 लाख से, ठीक है। वो इनकम कौन सी? वो फॉरेन इनकम नहीं है, बोला गया है अदर देन फॉरेन इनकम। अब अदर देन फॉरेन इनकम लिख दिया, इसका मतलब रिवर्स कर दो, ये टारगेट कर रहे हैं इंडियन इनकम को। ये टारगेट कर रहे हैं किसको? इंडियन इनकम को, जो आपने इंडिया के जरिए कमाई है वो 15 लाख से, वो 15 लाख से ज्यादा है। कहने का मतलब आप इंडिया आए घूमने के लिए, आप पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन हो, इंडिया विजिट करने के लिए आते हो, और फिर भी आपने जितने भी दिन आप इंडिया में रहे, जितने भी दिन आप इंडिया में रहे, आपने फॉरेन सोर्सेस के अलावा, फॉरेन सोर्सेस के अलावा 15 लाख रुपए की इनकम या उससे, उससे 15 लाख रुपए की इनकम जो है जनरेट कर ली, 15 लाख से ज्यादा का अमाउंट क्रिएट कर लिया इनकम के रूप में, तो दया कुछ तो गड़बड़ है, कुछ तो गड़बड़ है। तो इस केस में बोला गया है कि हम आपके 60 डेज को, 60 डेज को 120 डेज से सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं। मतलब वन भी देखी जाएगी, आपको छोड़ा नहीं जाया जाएगा, वन भी देखी जाएगी। बस हम इतना तरस खा सकते हैं कि 60 डेज की जगह हम आपको 120 डेज का समय दे सकते हैं। That's it. Clear है क्या? चलो और बारीकी में चलते हैं, चलो और बारीकी में चलते हैं, थोड़ा और बेहतर तरीके से मैं आपको बता देता हूं। सारे के सारे केस एक साथ, सारे के सारे केस एक साथ, यस एग्जैक्टली रेजिडेंट के लिए। देखो, एक तो कंडीशन थी नॉर्मल, एक तो कंडीशन थी नॉर्मल, इस नॉर्मल में हमने वन ए देखी, वन बी देखी, ठीक है, वन ए देखी, वन बी देखी, इसमें देखे 182 डेज और इसमें देखे 60 प्लस 365 डेज। फंसाने वाला चक्कर, फंसाने वाला चक्कर। आगे आगे फिर आए तीन लोग, फिर आए तीन लोग। वो तीन लोग कौन से थे? वो तीन लोग कौन से थे कि जी वो एक तो इंडियनशिप और इंडियन सिटीजन वाले, Indian ship, Indian citizen at Indianship वाले, एक इंडियन सिटीजन एम्प्लॉयमेंट वाले, और एक पीओआई जो कभी-कभी पीआईओ जो इंडिया में कभी-कभी घूमने आते हैं। उनके लिए हमने सिर्फ वन ए देखी, वन ए देखी, ठीक है, और ऑब्वियसली, अ, इसमें 182 डेज देखा गया, और जो वन बी है ना उसको हमने इग्नोर कर दिया। ठीक है, छोड़ो यार, मैं यार अपने ही है यार, तो आते हैं घूमने वूमने, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, इनको छोड़ो, काम वाम से गए, माफ करो। लेकिन फिर आई तीसरी कैटेगरी, ये अमेंडमेंट है इस बार, किसी को ऐड करा गया है, इसको जोड़ा गया है, समझ, समझिए इसका कारण क्या है। ये है 15 लाख वाले, ये है 15 लाख वाले, ये 15 लाख वो नहीं है जो हमारे खातों में आने थे, ये है 15 लाख वाले। ये 15 लाख वाले कौन है? ये 15 लाख वाले कौन है? ये हमें, हमारे अपने ये इंडियन सिटीजन ही है, ये, ये पीआईओ ही है, ये इंडिया घूमने आए हैं, ये इंडिया घूमने आए हैं, ये इंडिया घूमने आए, घूमने, घूमने आए हैं। अबे तुम इंडिया घूमने आए हो और फिर भी तुमने 15 लाख रुपए की इनकम, उससे ज्यादा की इनकम जनरेट कर ली, एक्सेप्ट फॉरेन सोर्स। हम तो ये भी नहीं कह रहे कि तुम्हारे बाहर वाली इनकम हम जोड़ेंगे, तुमने तो इंडिया में ये, ये तरीका है देखो फंसाने का, यहाँ पे लिख तो दिया कि कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया कि हाँ other than income from foreign sources, पर कहने का मतलब ये भी लिख सकते थे ना डायरेक्टली कि भाई इंडियन सोर्सेज, बट नहीं, फॉरेन सोर्सेज को इग्नोर करते हैं, that's known as what आपका एक्सक्लूसिव डेफिनेशन। ओके, तो आपने इंडियन सोर्स में 15 लाख भी बना लिए इतना, इतने कम समय में, तो कुछ तो गड़बड़ है दया। तो उस केस में दया ने बोला, नहीं जो एसीपी प्रद्युमन जो भी है उन्होंने बोला कि ऐसा है इनके केस में वन ए तो देखो देखी जाएगी, वो तो सभी के लिए देखी जाएगी, वो तो सभी के लिए देखी जाएगी, लेकिन जो वन बी, जो वन बी का फायदा हम दे रहे थे ना कुछ लोगों को, इंडियन सिटीजन है, पीओआई है, बाहर जॉब करने जा रहे हैं वगैरह वगैरह, छोड़ो इनके लिए वन बी नहीं देखते, ऐसा नहीं है। यहां पर वन बी भी इनकी देखी जाएगी, बशर्त हम इतनी हेल्प कर सकते हैं कि आपके डेज 120 और 365 कर सकते हैं। हम इतनी मदद आपकी कर सकते हैं कि ये जो नॉर्मली हम 60 डेज लिया करते थे, ये आपके केस में 120 दिन लिए जाएंगे। ओके दोस्तों, तो सिचुएशन हमारी यहां पर ये निकल कर आती है, कंडीशन हमारी यहां पर ये निकल कर आती है कि आप जब रेजिडेंट या नॉन रेजिडेंट निकाल रहे हो, just think about the three cases only. तीन केसेस देखो, अगर नॉर्मल है कुछ 15 लाख और ये वाला वाला कुछ इनकम नहीं है, तो दोनों केस चेक करना, प्रूफ कर जाए कोई भी एक तो रेजिडेंट, बात खत्म। अगर Indian citizen at Indian ship आ गया और अगर आपका एम्प्लॉयमेंट वाला चक्कर आ गया और पीओआई इंडिया घूमने आया है तो फिर सिर्फ वन ए देखना। लेकिन वही इंडियन सिटीजन, वही पीआईओ अगर 15 लाख से ज्यादा कमा जाए, 15 लाख से कमा जाए ज्यादा, तो वन बी की रिलैक्सेशन उसको नहीं मिलेगी। उस केस में वन बी देखी जाएगी, बस यहां पर 60 डेज की जगह हम 120 डेज जो है उसको चेक करेंगे। तो I hope ये कंटेंट आपको क्लियर हुआ होगा, जहां पर हम बात कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ अभी हमने डिस्कशन करा किसका, रेजिडेंट का, ठीक है, कि हम रेजिडेंट का पता कैसे लगाएं। Got it clear? चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब पता लगाते हैं, रेजिडेंट तो हमने पता लगा लिया, रेजिडेंट तो हमने पता लगा लिया। अब रेजिडेंट से आगे तू यही है, यही मिलता है, तू ऑर्डिनरी है तो नॉन ऑर्डिनरी है, तू है क्या, चलो पता लगाएं। ठीक है, जो नॉन रेजिडेंट है उनका तो चक्कर खत्म, they are non resident. लेकिन अगर तू रेजिडेंट है भाई तो कौन से हो तुम, ऑर्डिनरी रेजिडेंट हो या नॉन ऑर्डिनरी रेजिडेंट हो? चलो अब वो पता लगाते हैं, लेकिन उसके पता लगाने से पहले एक डेफिनेशन दी गई है, एक डेफिनेशन दी गई है, ये ऐड हुई है इस बार, ये ऐड हुई है इस बार, देखो ना सिक्स वन, सिक्स वन में भी पढ़ी हमने, बेसिक सिचुएशन पढ़ी ना सिक्स वन में, सिक्स वन ए एक पॉइंट और डाल दिया, एक पॉइंट और डाल दिया। ये पॉइंट क्या कह रहा है? ये पॉइंट कह रहा है कि हम कुछ बात कर रहे हैं, हम कुछ बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं, ये है कुछ डीम्ड रेजिडेंट। डीम्ड रेजिडेंट मतलब, मतलब रेजिडेंट, डीम्ड इज लाइक कि मानना पड़ेगा, रेजिडेंट हम उसको मानेंगे, उसको हम क्या मान लेंगे? उसको हम रेजिडेंट मान लेंगे। कब मान लेंगे? कब मान लेंगे? जरा ध्यान दो, जरा क्या कह रहा है ये, ये भाई क्या कहना चाहते हैं? ये कह रहे हैं, ये कह रहे हैं कोई इंडियन सिटीजन है, पहली चीज, कोई Indian citizen, an individual Indian, Indian citizen है जिसकी total income other than, other than the income from foreign sources, other than the income from foreign sources, मतलब वो इंडियन सोर्स आ गए, ठीक है, that is income which is accrue और अराइज आउटसाइड इंडिया, ठीक है, बाहर वाली इनकम को छोड़कर, बाहर वाली इनकम को छोड़कर, ये ब्रैकेट में भी छोड़ रहा हूं, and which is not deemed to accrue और अराइज इन इंडिया, इंडियन, इंडिया से उस इनकम का कोई लेना देना नहीं है, उसको साइड करके, उसको साइड करके, मतलब कहीं ना कहीं ये इंडियन इनकम को टारगेट कर रहा है। एक्सीड 15 लाख, तो ये 15 लाख भी बोल रहा है, 15 लाख वाला टारगेट भी आ गया, 15 लाख से ज्यादा, ठीक है, 15 लाख को काउंट मत करना, 15 लाख से ज्यादा। During the previous year would be deemed to be resident in India, अगर वो इंडियन सिटीजन है, अगर वो 15 लाख से ज्यादा कमाता है इंडियन सोर्स से, तो उसको हम, उसको हम इंडिया का रेजिडेंट ही मान लेंगे, इंडिया का रेजिडेंट ही मान लेंगे, अगर, अगर if he is not liable to pay tax in any other country or territory by the reason of his domicile या रेजिडेंट या कुछ भी, कुछ भी, कहने का मतलब no tax, no tax in other countries, no tax in other countries. तीन चीजें याद रखेंगे, इंडियन सिटीजन 15 लाख और no tax in other country, ये इमीडिएटली हमारा क्या बन जाएगा, ये हमारा डीआर बन जाएगा, डीम्ड रेजिडेंट बन जाएगा। इसमें कुछ डेज भी कैलकुलेट नहीं कर रहे, कमाल की बात तो देखो आप, इसमें कुछ डेज भी कैलकुलेट नहीं करने हैं। बस सरकार ये कह रही है कि भाई तू कहीं और टैक्स नहीं दे रहा ना, कहीं पर भी तू कोई टैक्स नहीं दे रहा, किसी अदर कंट्री में टैक्सेबिलिटी नहीं है, काफी तेरा, तेरा काफी फैला हुआ विस्तार है, काफी फैला हुआ व्यवसाय है, तो 15 दिन अपना थाईलैंड चला जाता है, थाईलैंड चला जाता है, ठीक है, 15 दिन तो दुबई चला जाता है, 15 दिन तो अफ्रीका में कहीं चला जाता है, तो घूम रहा है, है ना।
कमा भी रहा है इंडियन सोर्स से पंद्रह लाख से ज्यादा, और कहीं और तो टैक्स दे नहीं रहा, अबे तो हमें ही दे दे भाई, क्या दिक्कत है। तो इसलिए इसको रेजिडेंट बना दिया गया बिना किसी सिचुएशन। और ऐसा मैंने अपनी लाइफ में होते हुए देखा ये केसेस। यस डेफिनेटली भाई, देखो इंडिया में इनकम जनरेट, उन्होंने अपने सोर्सेस क्रिएट करे हुए हैं, बिजनेस सेटअप करे हुए हैं, कमा रहे हैं ठीक ठाक, कोई दिक्कत नहीं। और कभी इस कंट्री में कभी उस कंट्री में, वहां कोई व्यापार नहीं है, घूम रहे हैं, रह रहे हैं, व्हाटएवर जो भी है, बट इंडिया में अपना वो सिक्सटी डेज और थ्री सिक्सटी फाइव डेज होने नहीं दे रहे, बाहर से कंट्रोल कर ले रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं। इसीलिए तो बोला गया except income from business controlled from from और प्रोफेशन सेटअप इन इंडिया। ठीक है, मतलब कहने का मतलब काम बाहर कर रहे हैं पंद्रह दिन बीस दिन जो भी है, लेकिन सेटअप इंडिया से ही हो रहा था, उसको इंडियन इनकम मान लिया गया है। फंसाओ, रोको इनको, तो इनमें कोई डेज भी नहीं देखेंगे हम, इनको क्या बोल देंगे इमीडिएटली, इमीडिएटली रेजिडेंट बोल देंगे भाई यहीं पे यही माना जाएगा आपको, आपको यही माना जाएगा। क्लियर जी, यहां तक क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। तो ये हमने सिर्फ डीम्ड रेजिडेंट एक डेफिनेशन पढ़ ली, जब जबरदस्ती उसको रेजिडेंट बनाया गया है बिना डेज देखे। अब आगे इसका क्या रूप होगा, आगे क्या कंडीशन होगी, चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक है, देखो अब हमें, अब हमें पहचानना है, अब हमें पहचानना है discussion for ordinary resident, non ordinary resident. ठीक है, ये हमारा सेक्शन सिक्स तो हम पढ़ ही रहे हैं ना, सेक्शन सिक्स तो हम पढ़ ही रहे हैं, तो सिक्स और उसका सब सेक्शन सिक्स। ठीक है, अभी इंडिविजुअल की चर्चा चल रही है, वन में बेसिक थी, सिक्स में आपकी इन दोनों की आ गई, आपका क्या नाम है, ऑर्डिनरी और नॉन। तो आइए देखिए अब इनको हम किस तरह से फाइंड आउट करेंगे। हम जैसा कि ऑलरेडी जानते हैं कि रेजिडेंट अगर हमें पता चल जाए तो उसके दो पार्ट हैं, एक है आपका ऑर्डिनरी रेजिडेंट और नॉन ऑर्डिनरी रेजिडेंट। तो कैसे पता लगाएंगे, आइए ध्यान देंगे, आइए ध्यान देंगे। ओके, now got it. देखो ये ईयर हमारा आ गया आपका ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू। तो जैसा कि हमने डिस्कस करा है कि ये हमारा क्या है, ये हमारा क्या है, ये असेसमेंट ईयर है, ये हमारा असेसमेंट ईयर है, तो इसकी तो बात नहीं हो रही। ये प्रीवियस ईयर हो गया हमारा पीवाई, और इसके पिछले कुछ ईयर्स हमने यहाँ पे लिखे हुए हैं। Got it. One A already हम जान चुके हैं कि ये वन एट्टी टू डेज की होती है, one B sixty oblique one twenty days plus, plus पिछले चार साल में थ्री सिक्सटी फाइव डेज, ये इसको हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। ठीक है, इसके बारे में बात नहीं करेंगे। ठीक है, सिक्सटी डेज हम देखते हैं नॉर्मल केसेस में, और वन ट्वेंटी टू वो पंद्रह लाख वाला जो किस्सा था उसको लेकर बात हुई थी। अब, अब वो class याद करो भाई, टीचर को पता लगाना है कि जो बच्चा आज प्रेजेंट है वो रेगुलरली आता है या रेगुलरली नहीं आता है, तो उसके लिए, उसके लिए उसको पिछली अटेंडेंस जो है, पास्ट अटेंडेंस जो है, उनको चेक करना पड़ेगा, उनका लेवल जो है पता करना पड़ेगा। तो, तो आपकी सिक्स सिक्स की जो कंडीशन है, यानी कि एडिशनल कंडीशन है, राइट, जो टू और आपका थ्री है, ये दोनों एडिशनल कंडीशंस हैं, ये दोनों एडिशनल कंडीशंस हैं। ये क्या कहते हैं, ये क्या कहते हैं, ये क्या कहते हैं, अगर राइट, अगर हमारे क्या नाम है, जो इंडिविजुअल है, जो इंडिविजुअल है, अगर सेकंड कंडीशन के अनुसार प्रीवियस ईयर को छोड़कर, प्रीवियस ईयर को छोड़कर पिछले टेन इयर्स में, टेन इयर्स में तीन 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 तीन, एक एक्स्ट्रा लिखा हुआ था उसको मैंने हटा दिया, ठीक है, पिछले टेन इयर्स में two out of ten, two out of ten मतलब कम से कम दो बार he is, ही और she is resident, resident to India, resident to India, right, clear? समझेंगे बात को। देखो जैसे अभी अभी पूरी की पूरी डिस्कशन हमने करी थी, जैसे पूरी की पूरी डिस्कशन हमने करी थी, उस डिस्कशन में, उस डिस्कशन में हमने ये देखा, हमने जाना, हमने ये समझा कि भाई जो भी कुछ हम देख रहे थे, जो भी कुछ हम कंसिडर कर रहे थे, वो इसको बेस मानकर कर रहे थे, ट्वेंटी ट्वेंटी वन को बेस मानकर कर रहे थे, राइट। ठीक उसी तरीके से, ठीक उसी तरीके से जैसे अभी हम ट्वेंटी ट्वेंटी वन का कर रहे हैं, उस इंडिविजुअल के लिए उसका residential status हर साल पता लगाया जा रहा होगा, ठीक है, हर साल पता लगाया होगा, उन्नीस बीस में भी पता लगाया होगा, और एटीन नाइनटीन में भी, फिफ्टीन सिक्सटीन में भी, टेन इलेवन में भी, क्योंकि residential status तो हर साल निकलेगा ना, residential status हमें हर साल निकालना है। तो ये जो कंडीशन टू है वो ये कह रही है, वो ये कह रही है कि अगर ये इंडिविजुअल, जैसे आपने इसका status अभी निकाला वन ए चेक करके या वन बी चेक करके, ऐसे ये, ऐसे ये पिछले दस सालों में भी चेक हुआ होगा, लास्ट टेन इयर्स में भी चेक हुआ होगा। तो अगर पिछले टेन इयर्स में इस इंडिविजुअल ने वन ए कंडीशन या वन बी कंडीशन, मतलब रेजिडेंट की कंडीशन, पिछले दस साल में दो बार भी अगर, दो या दो से ज्यादा है, दो बार भी अगर प्रूफ करी होगी, सेटिस्फाई करी होगी, तो हम ये कहेंगे, हम ये कहेंगे कि कंडीशन टू प्रूफ हो गई, राइट, क्लियर। जैसे status निकाला गया है उन बीस इक्कीस के लिए, बीस इक्कीस के लिए ऐसे ही status पिछले हर साल में निकल रहा होगा, तो वो या तो रेजिडेंट बन रहा होगा या नॉन रेजिडेंट बन रहा होगा। तो अगर इंडिविजुअल आपके दस में से दो बार, दो साल में वो रेजिडेंट बना होगा तो कंडीशन टू प्रूफ कर जाएगी। क्लियर जी, यहां तक बात तय हो गई। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। साथ ही साथ ही थर्ड कंडीशन ये कहती है, थर्ड ही कंडीशन कहती है कि अगर इंडिविजुअल प्रीवियस ईयर को छोड़कर, प्रीवियस ईयर को छोड़कर पिछले सेवन इयर्स में, पिछले सेवन इयर्स में वो सेवन थर्टी डेज और मोर, सेवन थर्टी डेज और मोर पिछले सात सालों में अगर इंडिया में रहा होगा, अगर इंडिया में रहा होगा तो यस ऑब्वियसली वो कंडीशन थ्री प्रूफ्ड माना जाएगा। वो कंडीशन थ्री हम ये मानेंगे कि उसने प्रूफ कर दी है, उसने प्रूफ कर दी है। Got it clear? अब इसका, अब इसका एक नतीजा क्या निकल के आया, ये कंडीशन आ गई हमारी पूरी की पूरी। अब इसमें एक नतीजा क्या निकल कर आया, मैं जरा उसको आपको यहां पर बता दूं, इसको आप नोट भी कर लीजिएगा, ये बहुत जरूरी है। जरूरी क्या है, देखो हमने कंडीशन वन की बात करी, हमने कंडीशन टू की बात करी और हमने कंडीशन थ्री की बात करी। Clear? Condition one A one B दोनों इसमें आ गई। पहली सिचुएशन कहती है, पहला केस कहता है अगर मान लो कोई भी इंडिविजुअल पहली ही कंडीशन प्रूफ नहीं कर पाता, पहली ही कंडीशन प्रूफ नहीं कर पाता है, राइट, तो हम ना सेकंड कंडीशन देखेंगे ना थर्ड कंडीशन देखेंगे, क्योंकि ये तो एब्सेंट है ना, ये तो एब्सेंट है, पहली कंडीशन पे एब्सेंट है, तो इसको हम क्या बोल देंगे कि ये एनआर हो गया। ये क्या हो गया, ये नॉन रेजिडेंट हो गया। ये क्या हो गया, ये नॉन रेजिडेंट हो गया। उसके बाद सेकंड कंडीशन ये कहती है कि मान लो वो प्रेजेंट था, वो प्रेजेंट था, उसने पहली कंडीशन प्रूफ करी, ठीक है, हमने फिर उसकी सेकंड और थर्ड कंडीशन प्रूफ करी, उसने सेकंड भी प्रूफ करी, उसने थर्ड भी प्रूफ करी। दोस्तों ऐसे इंसान को बोला जाएगा रेगुलर आने वाला, यानी कि ऑर्डिनरी रेजिडेंट। क्या बोला जाएगा? ऑर्डिनरी रेजिडेंट उसको कहा जाएगा। लेकिन इसके बाद एक चीज याद रखिएगा, इसके बाद एक तीन केस की सिचुएशन याद रखिएगा कि पहली कंडीशन तो प्रूफ कर ली है, पहली कंडीशन तो प्रूफ कर ली है, लेकिन सेकंड कर ली, थर्ड नहीं करी, या सेकंड नहीं करी थर्ड कर ली, या ये दोनों ही नहीं करी, मतलब एटलीस्ट एक रह जाती है, एटलीस्ट एक रह जाती है। तो याद करिएगा इन तीनों केस में एनओआर कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा कि जो इंडिविजुअल है वो एनओआर होगा, यानी कि नॉन ऑर्डिनरी रेजिडेंट होगा। ये च-, ये टेबल आप इंपॉर्टेंटली याद रखेंगे। हालांकि ये तो अब याद ही हो जानी चाहिए भाई। पहले तो हमने बोला एब्सेंट, तो एब्सेंट वाला कौन? एनआर, तू तो भाग जाए यहां से, टाटा बाय बाय। अब जो प्रेजेंट है जरा उनकी बात करते हैं। अगर प्रेजेंट सेकंड भी प्रूफ कर रहा है, थर्ड भी प्रूफ कर रहा है, तो ये बच्चा रेगुलरली आता है, ये यही मिल जाता है हमें घूमते हुए, ये ऑर्डिनरी होगा।
लेकिन ये अगर मान लो सेकंड कंडीशन प्रूफ नहीं कर पाता या थर्ड नहीं कर पाता या दोनों नहीं कर पाता, तो इस सिचुएशन में इसको एनओआर बोला जाएगा, यानी कि नॉन ऑर्डिनरी रेजिडेंट इसको हम नाम देंगे। क्लियर दोस्तों, यहां पर यह चीज आपको क्लियर होनी चाहिए, ये टेबल क्लियर होनी चाहिए। So the thing is, the conclusion is, the conclusion is, हमने यहां पे ये समझा, हमने यहां पे ये समझा कि जो फर्स्ट कंडीशन है that is for are या एनआर, जो बेसिक है, जो कौन सी हमारी बेसिक कंडीशन थी, उससे हमें यह पता चलेगा कि ये आर है या एनआर है। लेकिन उसके बाद जो एडिशनल कंडीशंस हमने डाली हैं, जो 2 है और 3 है, वो सिर्फ रेजिडेंट के केस में देखी जाती है और उससे हम ये पता लगाते हैं कि ऑर्डिनरी रेजिडेंट होगा या नॉन ऑर्डिनरी रेजिडेंट होगा। सिर्फ ये चीज हम पता लगाते हैं। Got it clear? आइए अब इसको जरा लॉ की लैंग्वेज में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, वो क्या कह रहा है, वो क्या कह रहा है, जो पॉइंट है यहाँ पे लॉ में थोड़ा सा मैंने आपको सिंपल तरीके से बताया, यहाँ पे लैंग्वेज थोड़ी सी रिवर्स हो गई है जो हमारे सेक्शन में कही गई है, जो हमारे सेक्शन में कही गई है वो क्या है। इफ, हाँ पूरा पढ़ लेता हूँ। Only individual and HUF can be resident but non ordinary resident. ये नॉन ऑर्डिनरी रेजिडेंट को टारगेट करके लिख रहा है। एचयूएफ भी इसने यहां पर बोला, लेकिन एचयूएफ को भी साइड रखना, वो प्रॉपरली हम पढ़ेंगे अलग से। All other class of assessee can be either resident या नॉन रेजिडेंट। जो बाद में पढ़ेंगे ना अपने हम, अ, कंपनी पढ़ेंगे, फर्म पढ़ेंगे, आपका एओपी वगैरह, उसमें सिर्फ या तो रेजिडेंट होता है या आपका नॉन रेजिडेंट होता है। A not ordinary person, resident person is one who satisfy any one condition, who satisfy, who satisfy any one condition, जो सिर्फ एक ही कंडीशन प्रूफ करेगा। ये बनाया ना टेबल, या तो ये प्रूफ करे या प्रूफ करे या दोनों ही ना प्रूफ करे, अगर दो, दोनों कंडीशन प्रूफ कर देगा तो वो ओआर बन जाएगा। ठीक है, तो वो क्या कहता है, वो क्या कहता है, ओह सॉरी माफ कीजिएगा, <clears throat> क्या कहता है, ध्यान देंगे। वो कह रहे हैं, वो कह रहे हैं if such individual has been non resident, मैंने रेजिडेंट बोला था, ये नॉन रेजिडेंट बोल रहा है, यानी कि in India any 9 out of 10 previous year. ये क्या कह रहा है, नॉन रेजिडेंट 9 साल के लिए। तो मैंने भी तो यही कहा था ना कि रेजिडेंट 1 साल के लिए, अगर एक ही बार प्रूफ करेगा तो नॉन रेजिडेंट होगा, और मैंने यहां पे 2 लिखा था, 2 होते ही वो क्या बन जाएगा, कंडीशन सेटिस्फाई कर जाएगा, यानी कि ऑर्डिनरी रेजिडेंट बन जाएगा। तो लैंग्वेज सेम है, बस यहां पे ट्विस्ट करके लिखा गया है, मैंने आपको सिंपल शब्दों में बताया है। In such individual, if such individual has during the 7 previous year preceding the relevant previous year in India 729 or less, ये रिवर्स उल्टा बोल रहा है ना, मैंने इसका अपर बता दिया 730 डेज और मोर।
ओके, तो केसेस आप वो याद रखिएगा, आपको उसमें परेशान होने की जरूरत नहीं, केसेस वही है, दोनों प्रूफ हो गए तो हमारा ओआर, नहीं तो एनओआर। Clear? Yes, okay. लेकिन अब एक महत्वपूर्ण चीज जो अमेंडमेंट का पार्ट बना, जो हिस्सा हमारा जुड़ा इसमें, वो क्या जुड़ा, वो क्या जुड़ा? पहले फोर्थ पॉइंट, पहले हमारा फोर्थ पॉइंट, फोर्थ पॉइंट, ओह, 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 ओके, फोर्थ पॉइंट ये वाला, ये फिर लाइन ये पीछे वाली आ रही है, यहां से पढ़ेंगे। If such individual, ठीक है, और वर्ड है याद रखिएगा, ठीक है, और वर्ड है, एंड नहीं है। If such fourth point की बात कर रहा हूं मैं, if such individual is an Indian citizen who deemed to be resident in India under section, under section six one A, sir अभी तो पढ़ा था कुछ डी आर, सिक्स वन में बेसिक कंडीशन थी, बस एक कानून ऐड हो गया तो ए भी आ गया उसके साथ। जो डीम्ड रेजिडेंट बताया था ना कि इंडियन सिटीजन है, पंद्रह लाख कमा रहा है और तू पूरी दुनिया में और कहीं पर टैक्स नहीं दे रहा, भैया हमें दे देना यार, हमें तो टैक्स दे दे। वो इंडियन इनकम वाला जो बताया था, फॉरेन सोर्सेज के अलावा वाली इनकम हमें दे दे, इसमें तो डेज भी नहीं देखने। तो याद रखिएगा, अगर कोई डीम्ड रेजिडेंट है जिसको रेजिडेंट बनाया गया है बिना दिन के हिसाब पे, सिर्फ ये देख करके कहीं और टैक्स नहीं दे रहा, तो वो हमेशा एनओआर होता है, वो हमेशा एनओआर होता है। और एक लास्ट पॉइंट जो कि थर्ड पॉइंट है, जो थर्ड पॉइंट है वो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। ये वाली कैटेगरी कहां गई, कहां गई, एक सौ बीस दिन वाली, पंद्रह लाख वाली, एक सौ बीस दिन वाली पंद्रह, जो वो इंसान थे ना आपके जो स्पेशल देखे थे, जो पीओआई वाले थे, वो पंद्रह लाख वाले, हाँ जी पंद्रह लाख वाले, पंद्रह लाख वाले, पंद्रह लाख वाले, जिस केस में हमने एक सौ बीस दिन देखा था, एक सौ बीस दिन देखा था, वो भी याद रखिएगा, वो भी एनओआर ही कहे जाएंगे, वो भी एनओआर ही कहे जाएंगे। क्लियर? क्योंकि ऑटोमेटिकली, ऑटोमेटिकली हमने उनको एक पर्टिकुलर लिमिट में एज्यूम करवाया है। और याद रखिएगा यहां पर ये चीज लिखी गई है, ये आगे लिखी गई है, इस वाली लाइन में आगे आ रहा है कि but less than one eighty two days, but less than one eighty two, बस सीधी ना भी लिखा तो भी हमें समझ आ जाता, क्योंकि अगर इस साल ये एक सौ बीस, एक सौ बयासी दिन से ज्यादा हो जाता तो, तो फिर वो रेजिडेंट ही बन जाता सीधा सीधा। क्लियर? तो उसमें नहीं फंसाएंगे हम उसको, ठीक है। अगर एक सौ बीस दिन से ज्यादा है, वही पंद्रह लाख वाले एक सौ बीस दिन से ज्यादा है लेकिन एक सौ बयासी दिन से कम है, सीधा सीधा, तो इनको हम बोल देंगे कि ये एनओआर ही होंगे। इनके लिए कंडीशन टू और कंडीशन थ्री चेक करने की आवश्यकता नहीं है। तो ये पॉइंट आप याद रखिएगा, ये एक पॉइंट आप याद रखिएगा कि एक तो डीम्ड रेजिडेंट डीआर वाले जो कहीं टैक्स ना दे रहे हमें दे दो, और, और जो हमने पंद्रह लाख वाले थे, पंद्रह लाख वाले इन केस में, इन केस में कंडीशन 2 और कंडीशन 3 नहीं देखी जाएगी, नहीं देखी जाएगी। ये स्ट्रेट फॉरवर्ड क्या हो जाएँगे आपके, एन ओ आर हो जाएँगे, एन ओ आर हो जाएँगे, क्योंकि, क्योंकि यहां पर हमने देखा था पहले भी हमने इनको डेज के अकॉर्डिंगली एडजस्ट किया था। हाँ, 15 लाख में ये याद रखना कि अगर 182 डेज है, अगर 182 डेज से ज्यादा हो जाता है तो फिर उसको ओ आर मान लिया जाएगा। तो फिर उसके लिए हम आगे जो, सॉरी ओ आर नहीं मानेंगे, फिर उसके लिए हम आगे जो कंडीशन है वो देखेंगे 2 और 3, राइट। लेकिन अगर 15 लाख वाले हैं, 182 दिन से कम है, तो उनको एन ओ आर घोषित कर दिया जाएगा। Clear? So these are the conditions for residential status. आओ डेफिनेटली एक क्वेश्चन जरूर करा जाए इसका, क्वेश्चन के बिना तो आगे हम नहीं बढ़ सकते। हाँ जी, ये एक क्वेश्चन, नॉर्मल क्वेश्चन। अरे भाई इधर आ जा, हाँ अभी ठीक है। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन I hope आपको नजर आ रहा है, पढ़ते हैं। Determine residential status for mister A for previous year 2021 who stay in India during various financial year as under. ये आपको यहां पे डिटेल दे दी गई, नंबर ऑफ डेज जो है इनके कैलकुलेट करके दे दिए गए। अब मिस्टर ए, ध्यान देंगे जरा, मिस्टर ए के लिए ना तो ये बताया कि इनका प्रीवियस ईयर क्या है, तो सॉरी ये पीओआई है या नहीं है, कितना कमाया है कितना नहीं कमाया, तो वो सब नहीं बताया। तो सिंपल तरीके से चलेंगे, इनके लिए सिंपल तरीके से चलेंगे हम, बिल्कुल नॉर्मल तरीके से। मैंने यहां पर ही कॉलम बना लिया, एग्जाम में भी आप ऐसे ही करेंगे, कॉलम बनाएंगे प्रीवियस ईयर डेज और अपनी कंडीशन, कंडीशन वन ए और कंडीशन वन बी, पहले ये चेक करेंगे, पहले ये चेक करेंगे कंडीशन वन ए और कंडीशन वन बी। अब कंडीशन वन ए अगर हम देखें दोस्तों तो यहां पर, यहां पर ये हंड्रेड डेज रह रहे हैं, ये हंड्रेड डेज रह रहे हैं, तो कंडीशन वन ए, कंडीशन वन ए तो प्रूफ नहीं होती, कंडीशन वन ए तो प्रूफ नहीं होती। लेकिन क्योंकि ये एम्प्लॉयमेंट की इसमें कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, ये इंडियन सिटीजन ऑन इंडियनशिप इसकी कोई, अ, इंफॉर्मेशन नहीं है, तो हम इनको वन बी में फंसाएंगे, वन बी में फंसाएंगे। वन बी क्या कहता है कि पिछले साल ये सौ दिन है प्लस पिछले चार साल में, यहां तक सॉरी माफ कीजिएगा, पिछले चार सालों में, पिछले फोर इयर्स में अगर मैं इनके डेज काउंट करूं तो टू हंड्रेड और उसके बाद नाइंटी, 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 दो सत्तर, चार सौ सत्तर और तीन, फोर सेवेंटी थ्री डेज आ रहे हैं, 473 डेज आ रहे हैं। तो सीधी सी बात यहां पर निकलकर आ गई, सीधी सी बात यहां पर निकलकर आ गई कि वन ए तो प्रूफ नहीं हुई थी, वन ए तो प्रूफ नहीं हुई थी, लेकिन वन बी प्रूफ हो गई है, वन बी प्रूफ हो गई है। मुझे दोनों में से, दोनों में से कोई एक ही तो चाहिए होता था, दोनों में से कोई एक ही तो चाहिए होता था। तो ये क्या बन गए, ये रेजिडेंट बन गए। सर <clears throat> कंडीशन वन प्रूफ हो गई, ये रेजिडेंट बन गए, प्रेजेंट हो गए। अब जरा चेक करो आगे, कंडीशन टू चेक करो और कंडीशन थ्री चेक करो। जब भी कंडीशन टू और कंडीशन थ्री चेक करेंगे ना, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है पहले थ्री करना, पहले थ्री करना, क्योंकि वो सिंपल पड़ती है। नंबर ऑफ, अ, सात, पिछले सात सालों के डेज बस कैलकुलेट करने होते हैं। तो पहले में डैश आ गया पिछले सात साल, ठीक है, टू हंड्रेड ऊपर से स्टार्ट करना है, two hundred plus ninety one plus ninety plus ninety two, चार हो गए, प्लस एट्टी नाइन और प्लस सेवन, एट्टी सेवन, सिक्स, और उसके बाद एट्टी टू प्लस एट्टी टू, तो ये हो रहा है seven thirty one, exactly seven thirty one days आ रहे हैं दोस्तों। तो पिछले सेवन ईयर्स में ये बाल बाल बचा है, सेवन थर्टी, बाल बाल बचा है नहीं, गवर्नमेंट को फायदा हो गया, बचा तो है ही नहीं, सेवन थर्टी वन डेज। ओके, अब क्योंकि कंडीशन थ्री भी प्रूफ हो गई है, आओ टू भी देखें, ध्यान दो अभी तक कंक्लूजन क्या है, वन ए प्रूफ हो चुकी है, थ्री प्रूफ हो चुकी है, अगर टू भी प्रूफ हो गई तो ये ओ आर बनेगा, अगर ये टू प्रूफ नहीं कर पाया तो एन ओ आर बनेगा। ओके, अब कंडीशन टू चेक करेंगे हम। कंडीशन टू में पिछले साल ही, पिछले साल ही ये दो सौ दिन इंडिया में था, ठीक है, उन्नीस बीस में ये दो सौ दिन इंडिया में था, तो यकीनन ये उन्नीस बीस में इंडिया का आर रहा होगा, रेजिडेंट रहा होगा। तो एक तो मुझे मिल गया, एक तो मुझे मिल गया ना। अब जरा उसके पिछले साल चलो, पिछले साल मुझे कहीं पर भी वन एटी टू डेज का दायरा नहीं नजर आ रहा, तो जरा इसको फंसाओ, वन बी में फंसाओ, तो यहां पर ये सिक्सटी डेज आ रहा है, सिक्सटी डेज से ज्यादा है, और इसके पिछले चार साल, उसके पिछले चार साल जरा जोड़ो, ninety plus ninety two plus eighty nine, eighty nine plus eighty seven, it comes to three fifty eight, three fifty eight. तो इस साल तो ये एनआर रहा होगा, ये इस साल एनआर रहा होगा। नहीं, मुझे नहीं मिला, मुझे नहीं मिला, मेरा यहां पर जो मिशन है वो सक्सेसफुल नहीं हुआ गवर्नमेंट का। चलो अगले साल में देखो, उससे अगले ईयर में देखो, उससे अगले ईयर में आ रहा है नाइंटी डेज, नाइंटी डेज, ठीक है, तो सिक्सटी डेज से ऊपर है, सिक्सटी डेज से ऊपर है।
लेकिन उसके पिछले चार साल अगर आप जोड़ोगे तो तीन सौ पैंसठ नहीं आ रहा, तीन सौ पैंसठ नहीं आ रहा। यहां पर भी वो एनआर ही रहा, यहां पर भी वो एनआर ही रहा। आओ आगे मिशन को बढ़ाएं, आगे मिशन को बढ़ाएं। अगले साल जब गया बानवे, बानवे, लेकिन पिछले चार सालों में नहीं बन रहा 365, 89, 60 से ज्यादा है, पिछले चार सालों में नहीं बन रहा 365। तो कहीं पर भी ये पिछले चार साल 60 डेज तो प्रूफ कर रहा है, लेकिन पिछले चार साल का 365 प्रूफ नहीं कर रहा। दोस्तों हर वर्ष हर साल ये एनआर ही था, ये एनआर ही था, ये एनआर ही था, एनआर ही था। और मुझे तो ये क्या बता रहा है, सिर्फ ये वन आउट ऑफ टेन प्रूफ कर पाया है, ये सिर्फ वन आउट ऑफ टेन प्रूफ कर पाया है। So what we have, what we have, it proved first, but second और third, sorry third proof, second proof नहीं हो रही, थर्ड प्रूफ हो रही है, थर्ड प्रूफ हो रही है। और ये status क्या होता है, ये status सर होता है N O R, non ordinary resident, non ordinary resident. तो इसलिए आंसर इसका क्या होगा, आंसर किस तरह से लिखना है दोस्तों, मैं वो आपको बता देता हूं कि mister A, mister A satisfy, mister A satisfy basic condition, basic condition कौन सी करी थी, वन बी करी थी, one B, basic condition one B. So, so he is, he is resident, so he is resident. Clear, इस तरह से लिखेंगे। आगे, आगे, yes exactly, but he did not satisfy, he did not satisfy additional condition, additional condition कौन सी वाली, two, additional condition two, as per, as per section six subsection six. So he is non ordinary, he is non ordinary resident, he is non ordinary resident. So I hope you got the calculations. ठीक है, अभी और क्वेश्चन इसके करेंगे अगली क्लासेस में। आपसे रिक्वेस्ट है, आपसे रिक्वेस्ट है कि क्वेश्चन नंबर टू आप होमवर्क में करेंगे और इसके आंसर भेजेंगे। गिवन नंबर पे आपके पास नंबर अवेलेबल है। फिर देखते हैं कितने सही करते हैं, कितने गलत करते हैं। एंड यस, ये वाला जो क्वेश्चन है ये कितने दिन इंडिया में आया, कितने दिन इंडिया से गया, ये हम अपनी अगली class में डिस्कस करेंगे। Okay, so I hope you got that content. Main content हमारा देखा जाए तो वो पहले से जैसा था वही था, बस यहाँ पर क्या चेंज हुआ है, कुछ दो तीन पॉइंट हमारे नए ऐड हुए हैं जिन पर हमें नजर रखनी है। ओके, बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट class में। Please take care.